Hello everyone and greeting from Numitech. आज हम बात करने जा रहे हैं Google Hash Code प्रोग्राम के बारे में। एक्चुअली Google Hash Code एक कंपटीशन है जो कि गूगल द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है। 2014 से लेकर आज तक गूगल हर साल एक कंपटीशन ऑर्गेनाइज करता है सभी दुनिया के कोडर्स के लिए। तो जो लोग कोडिंग में इंटरेस्ट रखते हैं या कोडिंग में अपनी स्किल्स को टेस्ट करना चाहते हैं और उसमें अपना कुछ अचीवमेंट्स बनाना चाहते हैं तो उनके लिए ये कंपटीशन बेस्ट रहेगा। और इस कंपटीशन की सबसे बढ़िया बात यह है कि इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने घर पे बैठ के ही इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। और इसी के साथ आपको एक फोर थाउजेंड डॉलर का कैश प्राइस जीतने का मौका मिलेगा। और इसी के साथ जो लोग इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो गूगल उनके लिए पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेशंस प्रोवाइड कर रहा है और साथ में गूगल की गुडीज़ भी मिल रही हैं, जिसमें आपको टी शर्ट, कैप्स और इसी तरह के और गुडीज़ जो है वो आपको प्रोवाइड की जाएंगी गूगल द्वारा। और इसी के साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूँ कि Google Hash Code अकेला कंपटीशन नहीं है। गूगल ने Hash Code के साथ दो और कंपटीशन लॉन्च किए हैं और हम उन कंपटीशंस के बारे में भी बात करेंगे। और स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को SCRIBE ज़रूर कीजिए। SCRIBE करके देखिए, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा और हमें भी मोटिवेशन मिलेंगी और हम इस तरह की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके पास लाते रहेंगे। So without any further ado let's start learning. तो सबसे पहले आपने हर बार की तरह गूगल डॉट कॉम ओपन कर लेनी है और यहाँ पर आपने सर्च करना है सिंपली Hash Code. यहाँ पर आपको पहले ही हिंट मिल जाएगा और जैसे ही आप ओपन करेंगे यहाँ पर आपके सामने सबसे जो पहला लिंक आ रहा होगा hashcode Google coding competition, आपने इस पर क्लिक करना है। तो इसी के साथ ही आपका एक नेक्स्ट वेब पेज ओपन हो जाएगा जिसमें आपको Google Hash Code के बारे में इंफॉर्मेशन शो हो रही होगी और यहाँ पर हम अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे कि इस कंपटीशन में कौन-कौन पार्टिसिपेट कर सकता है। तो बेसिकली इस कंपटीशन के अंदर 16 साल के ऊपर वाला कोई भी कोडर इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। और कोडर कहने से मेरा सिंपली ये मतलब नहीं है कि आपके पास कोई Coding Certificate होना चाहिए या कोडिंग के रिगार्डिंग आपके पास कोई डॉक्यूमेंट होने चाहिए। जस्ट आपको कोई भी एक कोडिंग लैंग्वेज अच्छे से आनी चाहिए जिसकी हेल्प से आप इस कंपटीशन के अंदर डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएँ। बेसिकली सभी तरह की पॉपुलर कोडिंग लैंग्वेजेस इसमें एक्सेप्टेबल हैं और यही नहीं, अगर आपको कोई भी कोडिंग लैंग्वेज आती है तब भी आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और इसके बाद मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि ये जो कोडिंग कंपटीशन है ये इंडिविजुअल लेवल का कंपटीशन नहीं है, बल्कि एक टीम लेवल का कंपटीशन है। इसका मतलब ये है कि अगर आप इस कोडिंग कंपटीशन में पार्टिसिपेट करते हैं तो एटलीस्ट आपके टीम में दो बंदे तो होने ही चाहिए। और इस कंपटीशन के लिए आप अपनी टीम कैसे बना सकते हैं वो भी मैं इसके बारे में अभी डिस्कस करने वाला हूँ थोड़ी ही देर में।
और इस कंपटीशन की जो रजिस्ट्रेशन हैं वो स्टार्ट हो चुकी हैं सेवन्थ ऑफ जनवरी से और ये रजिस्ट्रेशन क्लोज होंगी 22 फरवरी 2021 पे, यानी कि आपके पास अभी काफ़ी टाइम है इस कंपटीशन में रजिस्टर करने का। तो सबसे पहले हम अपनी शेड्यूल वाली विंडो पे चलते हैं, जहां पर आप देख पाएंगे कि यहां पर रजिस्ट्रेशन ओपन हो चुकी हैं और ये अवेलेबल है Feb 22 2021 तक। और अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। यहाँ पर आपको दो टाइप की रजिस्ट्रेशन देखने को मिल रही होगी। First one is individual registration and second one is hub registration. अब इंडिविजुअल और हब रजिस्ट्रेशन क्या है हम इसके बारे में अभी डिस्कस करेंगे थोड़ी देर में। और इसके बाद अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि जो ऑनलाइन क्वालिफिकेशन राउंड है वो आपका होना है Feb 25 2021 को, और 2 मार्च 2021 को इसका रिजल्ट आना है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और अप्रैल 24 2021 को इसका World Finals है, यानी कि जो भी ऑनलाइन क्वालिफिकेशन राउंड अपना क्लियर करेंगे वो World Finals के अंदर जा पाएंगे। एक तो मैंने सबसे पहले आपको बताया कि एक इंडिविजुअल रजिस्ट्रेशन होती है जो कि कोई भी कोडर जाके करवा सकता है इस कंपटीशन के लिए। एक मैं बात बता रहा था आपको वर्चुअल हब्स के बारे में। बेसिकली वर्चुअल हब होती क्या है कि इसमें आपको एक क्लोज एनवायरनमेंट दे दिया जाता है जिसके अंदर आप एक दूसरे से कम्पीट करते हैं, यानी कि एक टीम दूसरे टीम से कम्पीट करती है साइड बाय साइड। जैसे कि हम बात करते हैं कि पहले जोन का कंपटीशन होता है, फिर उसमें स्टेट लेवल पे कंपटीशन जाता है, फिर उसमें आगे नेशनल लेवल पे कंपटीशन जाता है। तो सो वर्चुअल हब भी कुछ इसी तरीके से काम करेगी, जिसमें पहले वो छोटे-छोटे क्लस्टर बना के वर्चुअल कंपटीशन करवाएंगे, वो भी आप अपने कंप्यूटर के ऊपर कर सकते हैं। सो अगर आप अपने कॉलेज के लिए, अपने यूनिवर्सिटी के लिए या अपने स्कूल के लिए, किसी के लिए भी आप वर्चुअल हब क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर डिटेल देखने को मिल जाएगी। सो इसके बाद हम चलते हैं रूल्स के ऊपर। 2021 से पहले जो Hash Code कंपटीशन या गूगल के कोई भी कोडिंग कंपटीशन होते थे वो एक्चुअल किसी जगह पे करवाए जाते थे, यानी कि इसका मतलब ये है कि किसी भी कोडर की फिजिकल प्रेजेंस वहाँ पर होनी ज़रूरी है जहाँ पर ये कॉन्टेस्ट करवाया जा रहा है। लेकिन 2021 में ये फर्स्ट टाइम हो रहा है कि एक वर्चुअल कंपटीशन करवाया जा रहा है। सो इसीलिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस अच्छे से पढ़ लें। और इसी के साथ आपको पूरी डिटेल्स यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। काफ़ी लंबा चौड़ा इसमें टर्म्स एंड कंडीशन का पेज है जिसको आपको पढ़ना चाहे तो आप पढ़ सकते हैं, या इंपॉर्टेंट जो हेडिंग लाइंस हैं वो अच्छे से पढ़ लीजिए। इसके बाद यहाँ पर टीम रिक्वायरमेंट के बारे में बताया गया है, जिसमें आप 2, 3 या मैक्सिमम 4 मेंबर्स की टीम को बना सकते हैं। और ये टीम कोई भी किसी भी तरह की टीम हो सकती है, चाहे आप अपने क्लासमेट के साथ अपनी टीम बना लीजिए, चाहे आप, आप अपने फेसबुक फ्रेंड्स के साथ या किसी भी कम्युनिटी के अंदर जाके भी आप अपनी टीम क्रिएट कर सकते हैं। और इसमें जो मिनिमम एज रखी गई है वो एक्चुअल में 16 ईयर की रखी गई है कि 16 साल से ऊपर का कोई भी बंदा इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। लेकिन इसमें एक कंडीशन ये भी है कि आपके टीम का एटलीस्ट एक मेंबर जो है वो 18 ईयर से ऊपर का होना चाहिए। बहुत सारी वीडियो में कहा जा रहा है कि 16 ईयर के सारे स्टूडेंट्स होने चाहिए तो वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर आप क्लियरली पढ़ सकते हैं कि एटलीस्ट एक टीम मेंबर ज़रूर 18 साल से ऊपर का होना चाहिए।
तभी आपकी टीम को वैलिड माना जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको कॉन्टेस्ट स्ट्रक्चर के बारे में बताया गया है और इसके बारे में मैं आपको पहले ही डिटेल्स दे चुका हूँ। फिर आपको कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में बताया जा रहा है, इसको भी आप डिटेल से पढ़ लीजिएगा। और इसके बाद स्कोरिंग के बारे में बताया गया है किस तरह की इसमें जजिंग होगी, किस तरह की स्कोरिंग होगी, और जो इसमें स्कोरिंग होती है वो जूरी बेस्ड स्कोरिंग होती है, तो इसके बारे में मैं डिटेल से आपको आगे बताता हूँ। इसके बाद आपको World Finals की अटेंडेंस के बारे में बताया गया है, तो इसके बारे में आप जो डिटेल्स हैं वो अच्छे से पढ़ लीजिएगा। और इसके बाद आपको प्राइजेस के बारे में बताया जा रहा है। यहाँ पर आपको जो फर्स्ट प्लेस है उसके लिए जो प्राइस मिल रहा है that is four thousand U S D dollars, और जो सेकंड प्राइस है वो टू थाउजेंड, और, और जो थर्ड प्लेस है उसके लिए आपको वन थाउजेंड U S D dollars मिल रहे हैं। तकरीबन आपका थ्री लाख प्लस के राउंड आपका फर्स्ट प्राइस बनेगा। इसके बाद आपको गूगल की गुडीज़ के बारे में बताया गया है। जो टीम भी अपना क्वालिफिकेशन राउंड क्लियर करेगी और World Finals में पार्टिसिपेट करेगी उसको गूगल द्वारा गुडीज़ दी जा रही हैं। So that could be T shirts, notepads, caps और एनी अदर थिंग। सो इसके बाद जो हम बात करेंगे लास्ट पॉइंट जो हमें देखने को मिल रहा है दैट इज़ रिगार्डिंग सर्टिफिकेट्स। तो इसमें जितने भी टीम मेंबर्स पार्टिसिपेट करेंगे और उनकी टीम एटलीस्ट वन स्कोर कर लेती है, यानी कि एक पॉइंट ले लेती है किसी भी कंपटीशन के अंदर, तो उसको गूगल द्वारा एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाएगा जो कि एक प्रिंटेबल और डाउनलोडेबल सर्टिफिकेट होगा। और ये सर्टिफिकेट आपको कंपटीशन ख़त्म होने के बाद एटलीस्ट एक मंथ के अंदर मिलेगा। यानी कि ये नहीं है कि आपका, आपने पार्टिसिपेट किया और साथ के साथ ही आपको वो इसका सर्टिफिकेट मिल जाएगा, आपको थोड़ी देर के बाद इसका सर्टिफिकेट मिलेगा। और इसके बाद यहाँ पर ऑनलाइन हब्स और ऑनलाइन हब ऑर्गेनाइजर्स के बारे में बात की जा रही है। तो ये भी एक हेल्दी कंपटीशन, या अगर आप क्लोज एनवायरनमेंट के अंदर एक कंपटीशन लड़ना चाहते हैं तो ये भी एक अच्छा मेथड है कि जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने सारे रूल्स देख लिए हैं। इसके बाद हम चलते हैं इसके आर्काइव के ऊपर, जिसके अंदर आपको पुराने कंपटीशंस के बारे में कुछ डाटा देखने को मिल सकता है। अगर मैं इसका स्क्रॉल डाउन करूँ तो पहले हम नीचे चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 2020, 2019, 18 और 2014 से लेके अब तक कौन सी टीम कंपटीशन जीत चुकी है। तो इसके पहले जितने भी कंपटीशन होते थे वो एक फ़िज़िकल लोकेशन के ऊपर होते थे। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि एक फ़िज़िकल लोकेशन के ऊपर टीम्स इकट्ठा होती थी और वहाँ पर उस कंपटीशन को करवाया जाता था, और अगेन उसमें से जो टीम जीतती थी तो उसको फर्स्ट प्राइज़, सेकंड प्राइज़ और थर्ड प्राइज़ दिए जाते थे। तो अगर आप लास्ट ईयर के रिजल्ट्स देखना चाहते हैं तो यहाँ पर मैं 2020 पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही नेक्स्ट वेब पेज ओपन होगा आप देख पाएंगे कि कौन-कौन सी टीम लास्ट ईयर फर्स्ट आई है, सेकंड आई है, थर्ड आई है, यहाँ किस टीम का क्या स्कोर था और कौन सी टीम कहाँ से थी और उनका कितना स्कोर था। तो जब आप इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको काफ़ी टीम्स के नाम देखने को मिल जाएंगे। और ट्राई कीजिएगा कि आप अपनी टीम का नाम थोड़ा सा यूनिक रखें ताकि आपकी टीम का नाम ईजिली स्टैंड आउट हो पाए। और इसके बाद आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन और करेंगे तो आपको ऑनलाइन क्वालिफिकेशन राउंड के रिजल्ट्स भी देखने को मिल जाएंगे और उनके स्कोर भी देखने को मिल जाएंगे।
तो जो दूसरी चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी वो होगी लास्ट ईयर की फाइनल राउंड और क्वालिफिकेशन राउंड की प्रॉब्लम्स। तो जिस भी ईयर के आप फाइनल राउंड की और क्वालिफिकेशन राउंड की प्रॉब्लम्स को देखना चाहेंगे तो सिंपली आपने व्यू प्रॉब्लम पे जाके क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लास्ट ईयर की प्रॉब्लम ओपन हो जाएगी। मैं आपको ब्रीफ में बता देता हूँ कि ये किस तरह की प्रॉब्लम थी। बेसिकली इसमें एक रोबोटिक्स के बारे में प्रॉब्लम बताई गई है कि आपको रोबोटिक आर्म को different different parts of mobile को असेंबल करने के लिए प्रोग्राम करना है और इसमें आपको प्रॉपर इंस्ट्रक्शन दी जाएंगी कि कौन सी लोकेशन पे आपने एक रोबोटिक आर्म कब लेके आनी है और कैसे उसको प्रोग्राम करना है, कौन से पार्ट के लिए आपने किसको प्रोग्राम करना है। और इसमें साथ में आपको इनपुट डाटा सेट और मैथमेटिकल इंस्ट्रक्शन और लॉजिकल इंस्ट्रक्शन भी देखने को मिल जाएंगी जो कि आपने इस प्रोग्राम के अंदर यूज़ करनी है। सो, इस तरह की एग्जांपल से आपको काफ़ी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि कंपटीशन के दौरान किस तरह की एग्जांपल आने वाली हैं। और एंड के ऊपर आपको यहाँ पर स्कोरिंग का फॉर्मेट देखने को मिल जाएगा कि किस किस चीज़ के लिए इसमें किस तरह की स्कोरिंग दी जा रही है। सो, आप इस तरह की प्रॉब्लम्स को अच्छे तरीके से रीड कर लीजिए। यहाँ पर मैं क्वालिफिकेशन राउंड की प्रॉब्लम ओपन कर रहा हूँ जो कि एक लाइब्रेरी के रिगार्डिंग थी, जिसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट बुक्स स्कैन करनी होती हैं। और बेटर तो यह है कि आप जो प्रीवियस प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं आप उनको खुद सॉल्व करके देखें ताकि आपको पता लगे कि इस कंपटीशन में मैं पार्टिसिपेट कर भी सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं। सो, इस कंपटीशन के रिगार्डिंग मैंने आपको काफ़ी ज़्यादा डिटेल्स बता दी हैं। अगर कोई डिटेल रह गई है तो प्लीज़ आप उसको कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिए। अगर आप कमेंट्स में मेंशन करेंगे तो और लोगों को भी और अच्छे तरीके से इंफॉर्मेशन मिल पाएगी। और इसके बाद मैं आपको ले चलता हूँ फिर रजिस्ट्रेशन के ऊपर। तो आप अगर इसमें रजिस्टर करना चाहते हैं तो सबसे पहले आप यहाँ पर रजिस्टर नाउ पे क्लिक कीजिए। रजिस्टर नाउ पे क्लिक करने के बाद आपने एक जीमेल अकाउंट के द्वारा इसमें लॉगिन करना है। तो जो सबसे पहले आपने इसमें यहाँ पर इंफॉर्मेशन भरनी है, आपने अपना एक निक नेम रखना है। तो मैं यहाँ पर अपने नाम से ही एक निक नेम रख रहा हूँ, आप कोई भी अपना नाम रख सकते हैं। इसके बाद आपने अपनी कंट्री लोकेशन सेलेक्ट करनी है, तो इसको आपको स्क्रॉल डाउन करके सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ इंडिया और इसके बाद मैं स्क्रॉल डाउन करके नीचे आता हूँ। तो यहाँ पर मेरा फर्स्ट नेम आ रहा है, लोकेशन ऑफ रेजिडेंस अगेन मेरे को सिलेक्ट करनी पड़ेगी इसमें पर्सनल इन्फो के अंदर। ये इसमें थोड़ा ग्लिच है कि इसमें स्क्रॉल डाउन करने की बजाय सीधा सेलेक्ट होना चाहिए। सो इसमें आपको जेंडर इंफॉर्मेशन के बारे में पूछा जा रहा है, तो आपने जेंडर इंफॉर्मेशन यहाँ पर भर देनी है सिलेक्ट करने के बाद। अब देखिए यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो ये कुछ इस तरह से ना अपने आप वैनिश हो रहा है। ये इसमें थोड़ा ग्लिच है इसके वेबसाइट के अंदर, लेकिन जब मैं नीचे वाला एरो वाला बटन प्रेस करता हूँ तब ये उस पर आता है और आप इस पर एंटर कर सकते हैं। तो अगर कुछ लोगों को यहाँ पर एंटर करने में प्रॉब्लम आए तो वो अपना डाउन एरो जो है उस पर क्लिक करें तो आपकी जो ऑप्शन है जो अच्छे से सिलेक्ट हो पाएगी। और इसके बाद में आपको प्रेफर्ड कोडिंग लैंग्वेज के बारे में पूछा जा रहा है। अगेन इस पर आपको डाउन एरो से सिलेक्ट करना पड़ रहा है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बहुत सारी कोडिंग लैंग्वेजेस हैं, बैश है, सी प्लस प्लस है, देन जावा है, जावास्क्रिप्ट, पी एच पी, पाइथन। और इसके अलावा अगर आपको कोई अदर लैंग्वेज आती है तो उस पर क्लिक करके आप अदर लैंग्वेज के बारे में टाइप कर सकते हैं।
जैसे कि यहाँ पर मैं एम्बेडेड सी लैंग्वेज लिख सकता हूँ, लेकिन फॉर द टाइमिंग मैं यहाँ पर अपनी जो लैंग्वेज है प्रेफर्ड लैंग्वेज वो पाइथन सेलेक्ट कर रहा हूँ। और इसके बाद आपको प्रोफेशनल स्टेटस पूछा जाएगा कि आप स्टूडेंट हैं, प्रोफेशनल हैं, या आप इसका आंसर देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते हैं। और ये ध्यान रखिए कि जब भी आप इसको सिलेक्ट करेंगे तो आपको दोनों तरह की इंफॉर्मेशन फिल करनी पड़ सकती है। तो अगर आप as a student fill out करते हैं तो यहाँ पर आपको पूछा जाएगा कि आपका एरिया ऑफ स्टडी क्या है, आपके पास कौन सी डिग्री है या आप कौन सी डिग्री में अभी पढ़ रहे हैं, आपका ग्रेड मंथ कौन सा है, आपका ग्रेड ईयर कौन सा है कि आप जब आपने वहाँ पर ग्रेजुएशन की है। तो अभी आपको मैं कुछ एग्जांपल के थ्रू यहाँ पर फिल करके दिखा देता हूँ। वैसे आप अपने अकॉर्डिंग फिल करेंगे तो अगेन आपको एरो वाला बटन पर प्रेस करना है और नीचे अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको डिग्री है, जो भी आपकी डिग्री है वो आपने मेंशन करनी है, या अगर आप हाई स्कूल में हैं तो हाई स्कूल मेंशन कर दीजिएगा। तो इसके बाद आपने डिग्री मेंशन करनी है। तो जैसे कि मैं यहाँ पर बैचलर्स की डिग्री मेंशन कर रहा हूँ। तो अगेन ग्रेड मंथ आपको यहाँ पर शो हो रहा होगा जून, देन ग्रेड ईयर कि कौन से ईयर में आप ग्रेजुएट करने वाले हैं। तो कोई भी आप भर सकते हैं, मैंने तो यहाँ पर रैंडमली भरा है। और अगर आप एज ए प्रोफेशनल यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं तो अगेन आप देखेंगे कि यहाँ पर आपके पास डिफरेंट ऑप्शन आ रही होगी। तो यहाँ पर सिंपली आपने अपनी कंपनी का नाम, जो कि ऑप्शनल है, वैसे आप भरना चाहें तो भर सकते हैं, नहीं भरना चाहें तो मत भरिए। तो सिंपली आपने यहाँ पर अपनी डिग्री जरूर मेंशन करनी है कि आपके पास बैचलर्स है, मास्टर है, क्या क्या है। तो जो भी आपकी डिग्री हो, हाईएस्ट डिग्री हो, वो आपने यहाँ पर मेंशन कर देनी है। और इसके साथ आपने ग्रेड ईयर भी मेंशन करना है कि आप कौन से ईयर में यहाँ पर अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की थी। तो मैं यहाँ पर अपनी इंफॉर्मेशन यहाँ पर फिल कर रहा हूँ। तो इसके बाद में आपसे पूछा जा रहा है कि क्या गूगल आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के रिगार्डिंग कॉन्टैक्ट कर सकती है। और बेसिकली गूगल का ये कंपटीशन करवाने का मतलब ही है कि जो अच्छे कोडर्स हैं उसको वो अप्रोच कर पाए। तो यहाँ पर मैं अभी तो नो भर रहा हूँ, आप तो ऑब्वियसली येस भरिएगा। इसके बाद आपको ईमेल रिसीविंग के बारे में पूछा जा रहा है कि अगर आप इसके रिगार्डिंग ईमेल रिसीव करना चाहते हैं तो येस पे क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आप येस पे ही क्लिक कीजिएगा। और इसके बाद आपको फिर ईमेल के बारे में पूछा जा रहा है कि अगर आप गूगल के द्वारा और कंपटीशंस के रिगार्डिंग भी ईमेल चाहते हैं तो आप यहाँ पर येस पे क्लिक कर दीजिए, अदरवाइज आप नो कर दीजिए, ये आपकी चॉइस के ऊपर है। हाँ, यहाँ पर एक ऑप्शन ज़रूर है कि आप प्राइजेस लेना चाहते हैं कि नहीं लेना चाहते गूगल के, तो यहाँ पर डेफिनेटली ये आप येस ही कीजिएगा। और अगर आप येस करते हैं तो यहाँ पर आपसे नेम ऑफ रिसिप्टेंट के बारे में पूछा जाएगा जो कि आप होंगे। तो यहाँ पर आपने अपना प्रॉपर नेम भरना है क्योंकि बेसिकली सर्टिफिकेट के ऊपर कुछ इसी तरह के नाम आपके मेंशन होंगे। और इसके बाद पूछा जा रहा है कि आप स्कूल हैं या कमर्शियल एड्रेस है आपका, तो यहाँ पर मैं नो कर रहा हूँ। और अगेन यहाँ पर आपने सारी अपनी एड्रेस की इंफॉर्मेशन भर देनी है, जो भी आपका पिन कोड है या और डिटेल्स हैं। डिटेल इन्फॉर्मेशन भरने के बाद आपसे यहाँ पर नीचे पूछा जाएगा कि आपके टी शर्ट का साइज़ कौन सा है, यानी कि ये आपको पूछा जा रहा है गूगल की गुडीज़ के बारे में। तो आपने यहाँ पर जो भी आपका टी शर्ट का साइज़ है तो आप इसको ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा। और एंड में आपको कोडिंग की कुछ टर्म्स एंड कंडीशन के बारे में पूछा जा रहा है।
तो जैसे कि मैं आपको पहले भी बात कर चुका हूँ कि एटलीस्ट आप 16 साल के होने चाहिए इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए। तो अगर आप 16 साल के ऊपर हैं तो इस पर क्लिक कर दीजिए, अगर नहीं है तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। तो इसका ज़रूर ध्यान रखिए कि आपका एज फैक्टर जो है वो बिल्कुल सही हो। और अगेन मैं पहले भी बता चुका हूँ कि एटलीस्ट आपके टीम में एक बंदा ज़रूर ऐसा होना चाहिए जो कि 18 साल से ऊपर हो, क्योंकि बहुत सारी वीडियोस में बोला जा रहा है कि अगर आप 16 साल के हैं तो इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन आपको कोई ये नहीं बता रहा है कि आपके टीम के अंदर एटलीस्ट एक बंदा ऐसा ज़रूर होना चाहिए जो कि 18 साल से ऊपर हो, अदरवाइज़ आपकी टीम डिसक्वालीफाई कर दी जाएगी। सो, इसके बाद आपकी प्रोफाइल क्रिएट हो जाएगी और इसको स्क्रॉल डाउन करके हम रूल्स वाले कॉलम के ऊपर चलते हैं। तो यहाँ पर I agree to rules पे क्लिक करना है और अगर आप फर्दर हैश कोड के बारे में इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो इसकी ईमेल्स को आप सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पर आप येस पे क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर मैं आगे रजिस्टर पे क्लिक कर रहा हूँ और इसके बाद आपने हेड टू जज सिस्टम पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप हेड टू जज सिस्टम पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक पैनल ओपन हो जाएगा, जिस पैनल को आप अपने कंपटीशंस के दौरान यूज़ करेंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और सबसे पहले जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख रही है कि क्रिएट ए टीम और ज्वाइन ए टीम। तो यहाँ पर आपने अपनी टीम क्रिएट करनी है, या आप अगर कोई हब ज्वाइन करना चाहते हैं तो ये भी कर सकते हैं। और इसके बाद आपको यहाँ पर नीचे प्रॉब्लम मिलेगी जो कि प्रॉब्लम स्टेटमेंट होगी आपकी। तो अगर आप यहाँ पर प्रॉब्लम स्टेटमेंट पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट पेज पे आपकी प्रॉब्लम ओपन हो जाएगी जिसको आपने सॉल्व करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि there are multiple sets of problem. तो जो भी आपको कोडिंग लैंग्वेज आती है आप ट्राई कीजिए कि आप उस लैंग्वेज के अंदर इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर पाएँ। और एंड में बात करने जा रहा हूँ कि हैश कोड के अलावा और कौन सी कंपटीशन है जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो अगर आप अपने मेन पेज पे जाएंगे तो इसके नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर नीचे लिखा होगा लुकिंग फॉर मोर चैलेंजेस। तो व्यू अदर कंपटीशन वाले बटन पे आपने क्लिक करना है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट कंपटीशंस देखने को मिल रहे होंगे। तो सबसे पहला हैश कोड है जिसमें आपने रजिस्ट्रेशन अभी की है, और इसके बाद कोड जैम एक कंपटीशन है जिसका प्राइस जो है, फर्स्ट प्राइस जो है वो फिफ्टीन थाउजेंड डॉलर का है, जो कि आप यहाँ पर देख पाएंगे। और इसके बाद एक किक स्टार्ट नाम का कंपटीशन है जिसकी रजिस्ट्रेशन डेट जो है वो फरवरी 9 है। सो दो ये कंपटीशन और हैं जिसमें आप अगर रजिस्टर करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बारे में डिटेल वीडियो मैं एक अलग से बनाऊंगा। सो हैश कोड कंपटीशन के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी डाउट्स हैं या इसके रिगार्डिंग आपको कोई भी क्वेरीज हैं तो प्लीज़ आप उसको कमेंट्स के अंदर ज़रूर मेंशन कीजिए। मैं ट्राई करूंगा कि आपकी हर एक क्वेरी को सॉल्व किया जा सके। और इसके अलावा अगर आपके कोई और भी सजेशंस हों तो प्लीज़ हमें कमेंट्स के अंदर ज़रूर मेंशन कीजिए और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। This is Guru Hanspal Singh signing off. Enjoy being a learner.